मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सपने में यदि आपको मंदिर दिखाई देता है तो यह शुभ संकेत देता है। आपकी कोई भी दो मनोकामनाएं पूर्ण हो सकती हैं। सपने में मंदिर देखना इस बात का संकेत देता है कि आपका आने वाला समय बहुत ही सुखद और मंगलमय होने वाला है। सभी सपनों का अपना एक अलग और विशेष महत्व होता है। सपने मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक इष्ट फल को बताने वाला यानी पॉजिटिव चीज़ों को बताने वाला और दूसरा नेगेटिव चीज़ों को बताने वाला। इसी तरह से अगर आपको सपने में मंदिर दिखाई देता है तो यह शुभ माना जाता है। सपने में मंदिर देखना इस बात का संकेत देता है कि आपका आने वाला भविष्य सुखद होने वाला है। सपने में अगर आप खुद को मंदिर जाते हुए देखते हैं या मंदिर में कुछ दान करते हुए देखते हैं तो यह अलग ज़िंदगी में हो रही आपकी कमी को दर्शाता है। ऐसा सपना यह संकेत देता है व्यक्ति खुद को मंदिर जाकर दान पुण्य करना चाहता है, साथ ही मनोकामना पूर्ति के लिए भगवान को धन्यवाद करना चाहता है। अगर आपको सपने में पुराना मंदिर दिखाई देता है तो डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका मतलब है कि आपको जल्द ही कोई बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। ये सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि लंबे समय से कोई बिछड़ा हुआ आपको वापस मिलने वाला है। सपने में यदि आपको मंदिर की चौखट दिखाई देती है तो चौखट पर माथा टेकते हुए यदि आप अपने आप को देखते हैं तो इसका मतलब है कि आने वाले समय में आपके मन और घर की घर में शांति का वास होने वाला है। सपने में स्वर्ण मंदिर अगर आपको दिखाई देता है, साथ ही इस बात की ओर इशारा करता है कि आने वाले समय में आपको जीवन में ही सही मार्ग पर चलने के लिए एक धार्मिक गुरु की ज़रूरत है। अगर आप मंदिर में भंडारे में दिखाई देता है आपको, इस तरह का सपना आपके लिए सकारात्मक संकेत को दर्शाता है। इसका मतलब ये होता है कि आने वाले समय में कुछ ऐसा मिलने वाला है जिससे आपको जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलती रहेगी। इसके अलावा अगर आप अपने आप को भंडारे में खाना खाते हुए देखते हैं तो ये इस बात की ओर इशारा करता है कि आपकी अटकी हुई संपत्ति आपको वापस मिलने वाली है। सपने में यदि आप झाड़ू लगाते हुए अपने आप को देखते हैं, अगर आप सपने में खुद को मंदिर में झाड़ू लगाते हुए देखते हैं तो यह सपना आपके लिए बिल्कुल भी शुभ संकेत नहीं देता है। इस तरह का सपना देखना मतलब कि आपके घर में चोरी होने वाली है या आपको धन की हानि होने वाली है।
अगर आप सपने में सफ़ेद मंदिर को देखते हैं तो ये सपना आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं माना जाता है। सफ़ेद मंदिर आनंद और खुशी का प्रतीक माना जाता है कि आने वाले समय में आपके जीवन में आनंददायक पल आने वाले हैं, जिसके चलते आपको सभी दुखों से छुटकारा मिलेगा और आपके जीवन में खुशियां आने वाली हैं। यह कुछ ऐसे संकेत मैंने आपको आज बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं या मेरा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी।